नमस्कार। एक बात हमेशा ध्यान रखना अपने जीवन में, जो लोग गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं ना, ऐसे लोगों से आप जरूर दूर रहना, वरना ये लोग आपकी जिंदगी बर्बाद कर लेंगे, आपको अंदर ही अंदर खोखला कर देंगे ये गिरगिट वाले लोग। अब आप कहोगे सर ये गिरगिट वाले लोग कौन होते हैं? पता है आपको ये गिरगिट वाले लोग कौन होते हैं? ये गिरगिट वाले लोग हैं ना, ये selfish लोग होते हैं, ये मतलबी लोग होते हैं। जैसे इनका मतलब निकला और गिरगिट जैसे अपना रंग कैसे बदलता है, वैसे ही ये अपने रंग बदल देते हैं। आपको लगता है कि यार ये इंसान मेरे साथ में है, लेकिन जब उसका स्वार्थ सिद्ध हो जाता है ना, तो वह आपके साथ में नहीं रहता है, वह तुरंत अपना रंग बदल देता है और आपको धोखा दे देता है। और आप एकदम सडन आश्चर्य में पड़ जाते हो कि क्या मेरे साथ क्या हुआ, ये अभी तो मेरे साथ खड़ा था और अभी ये उनके साथ में खड़ा है। हाँ बिल्कुल, selfish लोग, मतलबी लोग ऐसे ही होते हैं। इन मतलबी लोगों को अपने जिंदगी से निकाल लेना। पता है, अब आप कहोगे सर इन मतलबी लोगों को हम पहचाने कैसे? इन मतलबी लोगों की बहुत ही अच्छी अच्छी खूबियां होती है। ये साले अपने मतलब के लिए क्या क्या कर जाते हैं। अगर इनको पहचानना हो ना तो ये तरीके अपनाना। selfish लोगों की, मतलबी लोगों की ये आदतें होती है। selfish लोग, मतलबी लोग आपको खाली जरूरत पड़ने पर ही याद रख पड़। selfish लोग होते हैं ना, वो हमेशा जरूरत पड़ने पर ही आपको याद करते हैं। ध्यान रखना, बिना किसी काम के आपको याद नहीं करते हैं। जैसे उनको किसी बात की जरूरत पड़ेगी ना, वो आपको फट फोन करेंगे या फिर आपके पास में आ जाएंगे, अरे यार मेरे को इस बात की जरूरत है यार, प्लीज़ मेरी हेल्प करना। जब जब उनकी जरूरत पड़ेगी तब तक आपके पास में आ जाएंगे और बिना जरूरत के आपके पास में कभी नहीं आएंगे। और आपके जब भी काम पड़ेगा ना, वो आपके पास नहीं आएंगे। मतलबी लोगों की सबसे बड़ी एक खासियत होती है। इसीलिए ध्यान रखना कि जो मतलबी लोग होते हैं ना, ये हमेशा ज़रूरत के वक्त ही आपको याद करते हैं, बिना ज़रूरत के आपको याद नहीं करते। इसीलिए ऐसे लोगों को अपने ज़िंदगी से दूर ही रखना। और ऐसे लोग जैसे उनका स्वार्थ पूरा होता है ना, फिर आपसे दूरी बनाना शुरू कर देते हैं। जब तक उनका स्वार्थ सिद्ध होता रहेगा ना आपसे, तब से तब तक तो आपसे चिकनी चुपड़ी मीठी मीठी बातें करते रहेंगे और आपकी हाँ में हाँ मिलाते रहेंगे। लेकिन जैसे उनका स्वार्थ सिद्ध पूरा हुआ और आपको साइड में किनारा लगा देंगे और किसी नए आदमी को, किसी नए को पकड़ लेंगे, वहाँ से भी अपना स्वार्थ सिद्ध करने में लगेंगे। ये इन selfish लोगों की एक सबसे बड़ी एक खासियत यही होती है। ये क्या करते हैं, जहाँ पे भी अपना स्वार्थ देखते हैं, और यार नहीं यार इस इंसान से मेरा काम पड़ सकता है, और यार ये इंसान मेरा वहाँ काम आ सकता है, बस उसके पीछे लग जाएंगे, चिकनी चुपड़ी बातें करेंगे और बस उसके साथ में रहेंगे। और फिर उससे जैसे ही स्वार्थ सिद्ध होगा ना, उसको भी बेचारे को छोड़ देंगे। इसीलिए ऐसे स्वार्थ सिद्ध, ऐसे selfish लोग, ऐसे मतलबी लोगों को अपने जीवन से निकाल देना।
selfish और मतलबी लोगों की सबसे बड़ी खासियत एक ये भी होती है, जिससे ज़्यादा स्वार्थ सिद्ध होगा ना उसी का पक्ष लेंगे। ध्यान रखना कि दो दोस्त खड़े हैं, तीसरा भी खड़ा है, अब तीसरा है ना मतलब ये समझ लेना, लेकिन जब दो दोस्तों के बीच में कोई लड़ाई होती है तो अब वो देखेगा यार मैं किसका साथ दूं यार, क्या करूं किसका साथ, लेकिन वो जो मतलबी लोग होंगे ना, मतलबी दोस्त होगा ना, वो उसका ज़्यादा साथ देगा, कौन किसके समय काम आ सके। उसको लगता है इससे मेरा ज़्यादा स्वार्थ सिद्ध होगा तो वह उसका साथ देगा, आपका साथ नहीं देगा। अगर उसे लगा कि आपसे ज़्यादा स्वार्थ सिद्ध होगा तो वह आपका साथ देगा, दूसरे का साथ नहीं देगा। इसलिए स्वार्थी लोगों की सबसे बड़ी खासियत यह होती है ना, जहाँ से ज़्यादा स्वार्थ सिद्ध होता है ना उसी के पीछे लग जाते हैं। इसीलिए इन लोगों को तो अपने जीवन से निकाल देना, वरना ये अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर देंगे। selfish लोगों का जब तक स्वार्थ पूरा नहीं होता है ना, ये हाँ में हाँ मिलाते रहते हैं, ये बस आपके आगे पीछे घूमते रहेंगे और जैसे ही इनका स्वार्थ सिद्ध पूरा हुआ आपको टिक लगा देंगे और किसी दूसरे को पकड़ लेंगे। इसीलिए इन selfish लोगों की सबसे बड़ी खासियत होती है, ध्यान रखना कि ऐसे selfish लोग आपके जीवन में भी हो तो उनको निकाल देना। ये हमेशा आपकी हाँ में हाँ मिलाएंगे और इनका स्वार्थ पूरा हुआ आप जाओ भाड़ में। इसीलिए ऐसे लोगों को अपनी ज़िंदगी से दूर ही रखना।